सोम भार 6 जून 2022 को सर्च इंजन गूगल पर एक नया डूडल देखने को मिला इस डूडल में कोफी के रंग की एक पुरानी मशीन दिखाई गई क्या आप जानते हैं कि गूगल ने ऐसा क्यों किया अगर नहीं तो आईए बताते हैं यदि गूगल को पूर्व काल के किसी विशेश व्यक्ति के सम्मान में शरत धांजली अर्पित करनी हो तो वह उस व्यक्ति से जुड़ा विशेश डूडल तयार करता है इस बार पहली कोफी मशीन का डूडल तयार कर उसने इस मशीन के अविशकारक को याद किया यह डूडल ओलीविया वेन ने बनाया है आपको बता दें कि इस कॉफी मशीन को एकस्प्रेसो कहा जाता है इसका अविश्कार इटली के एंजेलो मौरियंडो ने किया था यह उनकी 71 जैनती है तो कौन थे एंजेलो मौरियंडो आईए जानते हैं इस वीडियो में एंजेलो मौरियंडो का जन्म 6 जून 1851 को इटली के ट्यून में हुआ था वे एक व्यपसाइक परिवार से तालुक रखते थे उनके दादा ने एक शराब उत्पादन कंपनी की स्थापना की थी बाद में इस कंपनी को उनके बेटे यानि एंजेलो के पिता को सौंप दिया बाद में उन्होंने अपने भाई को और चचेरे भाईयों को साथ लेकर चोकलेट कंपनी मरियूंडो एंड गेरी गलियो की इस्थापना की जो बहुत लोग प्रिये हुई अपने पारिवारिक लोगों से प्रभावित होते हुए मोरियूंडो ने दो प्रतिष्ठान पहला शहर के केंद्र पियाजा फेलिज में ग्रेंड होटल लिगूर और तूसरा गैलेरिया नाजियो नेल में अमेरिकन बार वाया रोमा इटली में कोफी बहुत लोग प्रिये थी मगर ग्राकों को बहुत असुईदा होती थी क्योंकि उन्हें कोफी के लिए बहुत अपने प्रतिसपर्धियों पर बड़त भी मिलेगी उन्होंने अपनी मशीन में कोफी बनाने के लिए भाप और उबलते पानी के सहींजन का इस्थेमाल किया इस एस्प्रेसो मशीन में एक बड़ा बॉयलर था जो गर्म पानी को कोफी बेट की और तेजी से बहुता था सा कोफी बनने में मदद मिलती मोरियोंडो ने साल 1884 में ट्यूडिन के जनरल एक्सपो में अपनी एस्प्रेसो मशीन प्रस्तुत की इससे पहले उसे एक मेकैनिक की निगरागनी में रखा गया जनरल एक्सपो में इसे कांशिपटक से सम्मानित किया गया 23 अक्टूबर 1885 को पैरिस में रेजिस्ट्रेशन के बाद एक अंटर राष्ट्रिय पेटेंट द्वारा अविशकार की पुष्टी की गई इसके कई वर्ष बार भी मोरियोंडो ने इस मशीन में सुधार और पेटेंट कराना जारी रखा यह मोरियोंडो के अविशकार का ही परड़ाम है कि हम कुछ ही समय में गर्मा गर्म कोफी तैयार मिल जाती है अगर यह अविशकार ना हुआ होता तो हम आज भी घंटों केफे की लाइन में लगे होते तो दोस्तों कैसी लगी यह जानकारी हमें अपने विचार कमेंट वक्स में जरूर बताएं